हेलो नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी को Basic Siksha के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। स्वागत है आप सभी को इस वीडियो में, जहां हम बात करने वाले हैं Banaras Hindu University में चलाए जाने वाले डिफरेंट यूजी कोर्सेज और उनके fee structure क्या है। जैसे कि आप सभी जानते हो कि कुछ सीटें जो है आपकी पेड सीट के अंडर कैटेगरी में आता है, तो कुछ कोर्सेज जो आपकी स्पेशल कोर्स फी में आता है और एक रेगुलर फी। तो स्टूडेंट्स के अंदर जो है ये तीन फीस के लेकर जो है आपके अंदर काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है कि क्या मेरा फीस लगेगा अगर मैं बीए ऑनर्स करना चाहता हूँ, या अगर मैं बीएससी ऑनर्स फिजिक्स करना चाहता हूँ तो मेरी fee structure क्या होगी, बीएससी ऑनर्स मैथ के लिए fee structure क्या होगी, तो बीएससी ऑनर्स Agriculture वालों को जो है कितना फी देना होगा। इस तरह के तमाम डाउट्स को जो है हम लोग इस वीडियो में जो है आपका दूर करने वाले हैं। तो चलिए समझते हैं कि यहाँ पर जो है अलग अलग कोर्सेज की fee structure क्या है। अगर बच्चों देखा जाएगा बीएस यहाँ पे Banaras Hindu University में, तो यहाँ पे अलग अलग आपके जो है यूजी कोर्सेज चलाए जाते हैं, जिसके लिए आपको जो है CUET 2023 की जो अभी जो यूजी इंट्रांसेस हुआ है CUET यूजी, उसके मेरिट के बेसिस पे जो इन सब कोर्सेज के लिए काउंसलिंग कराई जाएगी। इन पे ऑलरेडी आपको जो है सेपरेट वीडियोस हमारे यूट्यूब चैनल पे जो ऑलरेडी प्रोवाइड करा दिया गया है। अब हम इस वीडियो में समझने वाले हैं fee structure के बारे में। चलिए देखते हैं वन बाय वन। सबसे पहले अगर देखा जाए BA ऑनर्स सोशल साइंसेस के लिए, तो यहाँ पर जो है आपका यहाँ पे अगर जो बच्चे पेड सीट के लिए लेते हैं उनका दस हजार रुपये पर एनम, यानी कि एक साल का जो है आपका दस हजार रुपये लगता है। और अगर रेगुलर फी देखोगे तो बीए ऑनर्स सोशल साइंस के लिए उन्नीस सौ बयासी रुपये, BA honours social science with one practical के लिए आपका एक दो हजार बयासी रुपये, अगर यहाँ पे दो प्रैक्टिकल्स के साथ तो यहाँ पे इक्कीस सौ बयासी, और BA honours social science with main faculty MMV के लिए आपका जो चौबीस सौ बत्तीस रुपये है। इसी तरीके से अगर हम बात करेंगे यहाँ पे main campus MMV with one practical के लिए पच्चीस सौ बत्तीस, टू प्रैक्टिकल्स के लिए जो है छब्बीस सौ बत्तीस रुपये। इसी तरीके से शास्त्रीय ऑनर्स के लिए जो आपका फीस है वो है आपका पेड सीट के लिए टू थाउजेंड रुपीज़, और आपका जो है स्पेशल यहाँ पे रेगुलर फीस की अगर बात करोगे तो यहाँ पे nineteen hundred seven fifty six rupees है। इसी तरीके से बीए ऑनर्स एलएलबी के लिए अगर BALLB ऑनर्स के लिए अगर देखा जाए तो बाईस सौ बयासी रुपये यूनिवर्सिटी का आपका रेगुलर फीस है। और ये अगर स्पेशल फी कोर्स फी होने के नाते जो आपका यहाँ पर जो है sixty thousand rupees per annum लगेगा। उसके बाद बात करेंगे हम लोग यहाँ पे बीकॉम ऑनर्स की, तो आपका उन्नीस सौ बयासी रुपये है। और अगर पेड सीट के तहत कोई बच्चा एडमिशन लेता है तो उसके लिए एडिशनल उसको पच्चीस हज़ार रुपये देने होंगे। और आपका स्पेशल कोर्स जो आपके आरजीएससी में चलता है उसके लिए पच्चीस सौ पच्चीस हजार रुपये जो है पर एनम आपका फीस जो है वहां पे देना होगा, जो बच्चे अगर आरजीएससी में करते हैं तब बीकॉम ऑनर्स के लिए। बीकॉम ऑनर्स एफएमएम के लिए अगर बात करोगे तो नाइनटीन एटी टू रुपीज जो है आपको देना होगा रेगुलर फी, और अगर स्पेशल फी कैटेगरी के अंदर लेते हैं तो आपको यहाँ पे जो है टोटल आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज देना होगा। इसी तरीके से हम लोग बात करेंगे बीएससी ऑनर्स मैथ ग्रुप के लिए अट्ठाईस सौ बयालीस रुपये रेगुलर फी है, और जो बच्चे पेड सीट के अंतर्गत अपना एडमिशन लेते हैं तो उनको जो है thirty thousand per annum additional fee देना होगा। इसी तरीके से बीएससी ऑनर्स Biology की अगर बात करेंगे तो अट्ठाईस सौ बयासी रुपये देने होंगे। इसी तरीके से रेगुलर फी, और आपका सेम यहाँ पे भी जो आपको पेड सीट का फी जो है तीस हजार रखा गया। इसी तरीके से BSc honours math with practical की अगर हम बात करेंगे तो वहां पर जो है बच्चों आप लोगों को यहाँ पे अट्ठाईस सौ बयासी बयालीस रुपये तो आपको रेगुलर फी देना ही है, साथ में आपको पैंतालीस हजार रुपये जो आपको पर एनम जो है आपको यहाँ पे पेड सीट के अंतर्गत एडमिशन लेने वाले को देना होगा। BSc honours biology with main विथ एम फैकल्टी, हाँ main faculty MMB with practical में आपका बत्तीस सौ बयासी रुपये है, बस सॉरी बत्तीस सौ बयानवे रुपये और तीस हज़ार रुपये आपका पेड सीट का है। इसी तरीके से अगर हम बात करेंगे BSc honours main faculty MMB with practical के लिए तो आपका बत्तीस सौ बयानवे और पैंतालीस हज़ार रुपये आपका जो है पेड सीट का जो है फीस यहाँ पे दिया गया। इसी तरीके से अगर हम बात करेंगे बीएससी ऑनर्स Agriculture में तो तैंतीस सौ छियासठ रुपये जो आपका रेगुलर फी है, आपका पचपन सौ रुपये इंस्टीट्यूशनल डेवलपमेंट फीस है, बीस हज़ार रुपये जो आपका पेड कोर्स में जो बच्चे लेंगे पेड सीट उनके लिए है, और आपका तीस हज़ार रुपये पर एनम जो है स्पेशल कोर्स फी जो आपका आरजीएससी में चलाया जाता है बीएससी ऑनर्स Agriculture का कोर्स, उसके लिए जो है बताया गया है। इसी तरीके से हम लोग अगर बात करेंगे बीटेक डेयरी टेक्नोलॉजी के लिए तो आपका अड़तीस सौ इकतीस रुपये और प्लस पचपन सौ रुपये इंस्टीट्यूट डेवलपमेंट फीस और स्पेशल कोर्स फी होने के अंतर्गत जो है ये स्पेशल कोर्स होने के अंतर्गत इसमें आपको तीस हज़ार रुपये जो है पर सेमेस्टर आपको जो है यहाँ पे देना पड़ेगा। पीएस का मतलब होता है बच्चों पर सेमेस्टर आपको ये फीस देना है, ठीक है। और अगले इससे पहले जो मैंने बताया था उसमें आपका पर एनम यानी कि साल में एक बार देना है, लेकिन यहाँ पे BSc honours agriculture, BTech dairy technology और बीटेक फूड टेक्नोलॉजी वाले कोर्सेज में जो आपको पर सेमेस्टर उतना फीस जमा करना होगा। इसी तरीके से अगर हम बात करेंगे BPA north Indian classical vocal के लिए दो हज़ार बयासी रुपये है। इसमें भी अगर ये सब जो कोर्सेस है बीपीए के उसमें आपको पेड सीट के अंतर्गत अगर एडमिशन लेते हैं तो आपको दस हज़ार रुपये जो एडिशनल आपको देना होगा फॉर पेड सीट पर सेमेस्टर आपको यहाँ पे देना होगा। इस तरीके से बीए बीपीए तबला के लिए रेगुलर फीस आपके सबके लिए जो आपको दो हज़ार बयासी रुपये जो है यहाँ पे डिसाइड किया गया। इसी तरीके से बीएफए की अगर बात करेंगे तो दो हज़ार बयासी रुपये जो आपका यहाँ पे रेगुलर फीस है तो तीस हज़ार रुपये पर सेमेस्टर जो आपका यहाँ पे पेड सीट फीस दिया गया। इसी तरीके से अगर बीए ऑनर्स की आर्ट्स की बात करें या आर्ट्स की तो यूनिवर्सिटी का रेगुलर फी आपका उन्नीस सौ बयासी रुपये है, दस हज़ार रुपये जो बच्चे अगर लेते हैं एडमिशन अगर यहाँ पे तो पेड सीट के तहत जो उनको देना होगा। इसी तरीके से BA honours with one practical में दो हज़ार बयासी, दो प्रैक्टिकल में सौ रुपये और बढ़ जाएगा तो आपका इक्कीस सौ बयासी। इस तरीके से BA honours arts main faculty MMB में जो आपका चौबीस सौ आपका जो है बत्तीस रुपये है। इस तरीके से वन प्रैक्टिकल के साथ आपका पच्चीस सौ बत्तीस, दो प्रैक्टिकल के साथ छब्बीस सौ बत्तीस रुपये दिया गया। इसी तरीके से B vocational in marketing management के लिए जो बच्चों आपका स्पेशल कोर्स होने के अंतर्गत जो है छब्बीस हज़ार रुपये पर सेमेस्टर आपका जो है यहाँ पे फी तय किया गया है। और B vocational marketing management and information technology का जो उन्नीस सौ इक्यासी रुपये प्लस फाइव थाउजेंड रुपीज़ है। इसी तरीके से B A vocational in tourism and hospitality management का उन्नीस सौ इक्यासी प्लस फाइव थाउजेंड आपको दिया गया है यहाँ पे। और उसके बाद जो है यहाँ पे अगर देखेंगे तो थर्टी थाउजेंड पर सेमेस्टर जो है थर्टीन थाउजेंड आपको जो है पर सेमेस्टर देना होगा। इसी तरीके से बी वोकेशनल में आपको जो है सारे कोर्सेज में लगभग वही फीस है, बस आपकी जो स्पेशल कोर्स फी है वो जो है आपके सारे कोर्सेज के अलग अलग यहाँ पे दिए गए। इसी तरीके से अगर हम बात करेंगे B vocational in agri business and entrepreneurship, उसमें आपको उन्नीस सौ इक्यासी प्लस पाँच हज़ार जो है आपको यहाँ पे फी देना होगा रेगुलर में, और छब्बीस हज़ार रुपये जो आपका स्पेशल कोर्स फी रहेगा। B vocational in computer application के लिए भी वही fee structure यहाँ पे अप्लाई हो रहा है। अगला बात करेंगे B vocational in retail and logistic के लिए उन्नीस सौ इक्यासी रुपये प्लस फाइव थाउजेंड आपको देने होंगे और यहाँ पे तेरह हज़ार रुपये जो है आपका यहाँ पे होगा उसके लिए फीस हॉस्पिटैलिटी एंड टूरिज्म के लिए। इसी तरीके से यहाँ पे B vocational fashion technology and apparel designing जो आरजीएससी में चलता है उसके लिए आपको जो यहाँ पे छब्बीस हज़ार रुपये पर सेमेस्टर देना होगा। इसी तरीके से मॉडर्न ऑफिस मैनेजमेंट के लिए आपको जो है तेरह हज़ार पर सेमेस्टर देना होगा जो कि आरजीएससी में चलता है। B vocational in food processing and management के लिए जो है आपको यहाँ पे उन्नीस सौ प्लस फाइव थाउज़ेंड जो आपका रेगुलर फीस है। उसके बाद बात करेंगे तो छब्बीस हज़ार पर सेमेस्टर आपका जो है यहाँ पे स्पेशल कोर्स फ़ी होने के अंतर्गत दिया जाएगा। तो ये था बच्चों आपको जो है अलग अलग रेगुलर फी, मतलब आपका जो मेन कैंपस में या फिर जहां भी आप एडमिशन लेते हो BHU के अंतर्गत, तो आपको वो फीस तो देना ही होगा। यदि आपने उसके बाद पेड सीट के अंतर्गत आपने एडमिशन लिया है तो आपको regular fee plus paid seat का फी पे करना होगा। और यदि आपका कोर्स जो है अगर स्पेशल कोर्स के अंतर्गत आता है तो आपको जो है regular fee plus special course fee जो है देना होगा, ठीक है। तो ये सारे fee structure के बारे में जो है पूरी जानकारी थी Banaras Hindu University में चलने वाले अलग अलग यूजी कोर्सेज में, जिसमें कई सारे आपके वोकेशनल कोर्सेज हैं तो कई सारे मेन कोर्सेज हैं। तो इन सारे कोर्सेज की fee structure के बारे में, रेगुलर फी के बारे में, पेड फी के पेड सीट फी के बारे में और आपका जो है स्पेशल कोर्स फी के बारे में जानकारी यहीं तक रखते हैं। फिर मिलते रहेंगे आपके साथ अन्य अपडेट के साथ अन्य वीडियोज में। और अन्य जानकारी के लिए आप जो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको सीयूईटी से रिलेटेड आपके संपूर्ण अपडेट्स जो है सबसे पहले, सबसे तेज और सबसे सटीक आपको इस चैनल पे मिलता है। धन्यवाद।